कि अज़ों कि मैं अज़ों कि मैं दूसरा पार्ट हम लेकर आए हैं पिस्तर नम्बर को दिया है एक दो गुले दो आफ्यू एक प्रटु ए आई जे की रस्ना किजिए जिसके अवयव निम्देशिक प्रतार से प्दर है अब यह देखना है कि हमें दो गुले दो का मैक्रिक्स बनाना है दो गुले दो का मतलब होता है दो आपके अस्तम्म हो और दो आपके पक्ति अब यह देखना है हम इसको सांब करेंगे ए आई जे इक्वल टू आई प्लस जे इसका होल स्क्वाइब आई अब हम पहले ए वर्ण वर्ण यानि पहली पक्ति और पहला आस्तम्म लेंगे यानि आई के जगा पर ए और जे के जगा पर एक रखेंगे आपका महिन हो जाएगा 1 प्लस 1 इसका इस्क्वाइर था ही तू आप देख रहें हां 1 प्लस 1 टू यह हो गया 2 इस्वाइर करेंगे यहां उडे 2 गटे 2 एक एंसी हो जाएगा दोसे क्या है आपका फिर पाली पक्ती पाला जो पक्ती होगा और दूसरा अस्तम यह हो जाएगा आपका यानि आई के जरा पर वन रखेंगे जे के जरा पर दू रखेंगे दूसरी पक्ती पाला जोजाद दूसरा अस्तम हो जाएगा और दूसरी पक्ती एक कुल वन कमा निकालेंगे तो आई के जनाब पर दो और जे के जनाब पर एक रखेंगे यह हो जाएगा टू प्लस वन इसका स्क्वायर बाई दो और यह ती स्क्वायर है ती उड़े ती बटे दो अरता नो बटे दो अब देखेंगे ए तू तू यानि दूसरी पक्ति और दूसरा अस्तम तो दूसरी पक्ति दूसरा अस्तम में आई के जनाब पर दो जे के जनाब पर दो इसका स्क्वायर करेंगे फूरे बटे 2 हो गया तो 2 और 2 4 आइसका स्क्वायर करेंगे तो 4 बुले 4 बटे 2 प्रेंशिप करेंगे तो 4 बुला अब आपको मैट्रिक्स मनाना है आपको ए बराबर आप लिखेंगे A11, A12, A21, A2, A2, यहां फाहालियात की पक्ती हो गयी और यह पहला आस्कम हो गया यह दूसरी पक्ती हो गयी दूसरा आस्कम हो गया तो अब यह बनाएंगे आप कितना मान भिकाने है अब इसका दूफरा पाट दूसरा है ए आई जे वर्टू आई या पाट जे इसको भी अमल करेंगे तो देखेंगे कि A11 यानि पाली पक्ति पाले अस्तम में वहलू क्या होगा अब आई कामाद वन जे कामाद वन तो वन बाई वन अर्था वन हो गया अर्था वन तो आई कामाद वन जे कामाद वन तो अर्था वन तो अर्था वन तो अधिन कालेंगे अब आपका मेंट्रिक्स क्या होगा? A11, A12, A21, A22 यह दिखेंगे A11 की वैलू कितना आया है? 1 आया है तो यह हो गी आपका 1 A12 की वैलू कितना आया है? 1 by 2 तो दिखेंगे 1 by 2 फिर A21 की वैलू कितना आया है? 2 फिर A22 की वैलू कितना आया? 1 यह हमारा अजिखेंगे यह दो हुडे दो का मेंट्रिक्स है तीसरा माग अजिखेंगे अजिखेंगे A11 यानि पालिकक्ती पालास्ता तो आ के देगा पर 1 जे के देगा पर 2 तो 1 प्लस दो गुडे 1 इसका इस्क्वायर पाइप यह हो जाएगा दो एक्टम दो और एक तीन तीन का इस्क्वायर करेंगे तीन गुडे तीन बटे दो अथा 9 वै तेन कालेंगे A1 2 नरिकाली पाल्ती पाल्ती दूपरास्ता आई के देगे आपा हम क्या रखेंगे एक जे क्राप पाल्ती एक धन दो गुडेU इसका इस्क्वायर पाइप दो तो दूपला चा और एक पाँच पाँचका इस्क्वायर करेंगे तो पाँच गुडे पाँच बटे दो अर्थात तो आई बटे हम निकालेंगे ए टु वन अब क्या हो जाएगा आई के तड़ा पर दो, जे के तड़ा पर ए तो क्या हो दिया दो धन, दो बुछे ए इसका स्क्वायर पटे फटे तो एक्कम दो दो और दो चार काइस्ट उआ बहेदा है बहेदा दो फैटसी इतना होगा हाइगा आट अब क्यां क्यालेंगे ए को यानि आई के जगापर भी दो और ये के जबापर भी दो छे डीला हो जाएगा तो धarnya अब दो दूना चार चार और दो छर चर का इस्वार करेंगे चाप तीस यानि ए तू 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 कि वैलो हो गया अचार तीस बटे दो से काटेंगे तो 18 हो गया क्यानि ए तू तू की वैलो कितना है अथा रहा है आपकी मैंक्रिक्स क्या हो जाएगा ए गो मैंक्रिक्स क्या हो गया अचार दो जाटे साथ उत्तो कितना है और सी अचार आपका रहेंगे और def 2019 की वेलू कितना है? 9 by 2 है, या लिखेंगे 9 by 2, A1 की वेलू कितना है? 25 by 2, A2 1 की वेलू कितना है? 8, फिर A2 2 की वेलू कितना आया है? 18, यह आपका 20 सो जा, तो बहुरे 2 बागुश्या, अब क्रेस्टन नम्बर, 5. कर दो कि पुरे चार आभीर की रचला करना है जिसके अवयोग में लिखित है जिसके अवयोग में लिखित है लंबातों कै आई जे वर्टू वाइटू बाइटु नाट माइनस दी आई प्लस दी हुआ अब यह देख रहा है कि हमें तीन बुडे चार का मैक्तिक्स बना आए यानि तीन पक्ती होने चाहिए और चार अस्तम होने चाहिए इसका मतलब आपको इस तरह से मैट्रिक्स बनाना है कि यह आत्मा वो पाली पक्ती यह दूसरी पक्ती यह तीसरी पक्ती यह पाला अस्तम दूसरा अस्तम दूसरा अस्तम और चौता अस्तम यानि तीन पक्ति होने चाहिए और चाह आपके हस्कम होने चाहिए तो हम इसको साल करेंगे पहले A1, 1 का ले काले यानि पहले पक्ति का अलास्टम में मान क्या होगा I की बहनो? 1, J की बहनो? 1 तो 1 by 2 माट दराएंगे माइनस 3 into 1 plus 1 माइनस थ्री में उन का 'll be Correct करेंगे। थी होगा यह कोतार करेंगे तो तो कि फॉद एंदर है तो जैसे वन आ गया फिर आंग A12 की बाई लू निकालेंगे A12 की बाई लू चुपनायेगी आपका I के जर्वा परवाद J के जर्वा परवाद 1 बाई 2 मार्क के अंदर 3 गुदे 1 प्लस 2 अब यह देखेंगे 1 by 2 मार्क के अंदर minus 3 का 1 में बुदाओगा minus 3 और plus 1 यह 1 by 2 हो गया minus 3 plus 1 minus इकना हो जायागा 2 minus 2 बाई होगा 2 by 2 minus 3 minus 3 अब यह 2 है minus 3 बेसे 2 जायागा कि का आया आपका minus 1 तो minus 1 के मार्क के बाहर करेंगे तो 1 by 3 जायागा अब देखेंगे 1, 1, 3 निकालेंगे क्योंकि पालिट पत्ती इस्रा आस्त है और हमें तिकने अस्तम तर निकालना है 4 अस्तम निकालना है तो 1, 1, 4 तर निकालना पड़ेंगे 1 by 2 मार्क माइनस 3 पुडेवर और प्लस जे के इनवपर कितना मार्शी में हो अब 3 कालना है तो जे के इनवपर 3 अब यह देखेंगे कि 8 बटे दो माइनस 3 माइनस 3 प्लस 3 देखेंगे 0 हो जाएगा पुड़ा वैल्म के आएगा 0 अब ती 1 4 की वैल्म निकालेंगे एक बटे तो माड़ा माइनस 3 प्लस अब जे के इनवपर कितरा रखेंगे 4 रखेंगे यह देखेंगे आपका 1 बाई 2 माड़ आप माइनस 3 प्लस 4 अब देखेंगे कि माइनस 4 है माइनस 3 है स्री माइनस 3 है प्लस 4 है जब रखाएंगे तो क्या आएगा 1 यह हो जाएगा 1 बाई अब तो यह निकल गया अब A21 का वैलो निकाले के वैलो यह रखना वैलो यह रखना 1 आया है 0 आया है अब A21 यहनी I के जगा पर 2 J के जगा पर 1 1 बटे 2 minus 3 into 2 plus 1 1 बटे 2 minus 6 हो जाएगा plus 1 अब यह देखना है कि minus 6 plus 1 तो minus 5 हो जाएगा minus 5 माइट के बाहर आएगा तो 5 हो जाएगा 5 by 2 हो जाएगा फिर A2 2 निका लेगा 1 बटे 2 minus 3 plus 2 अब यहां देखेंगे 3 मुना 6 तो हो जाएगा 1 बटे 2 minus 6 plus 2 अब यह देखेंगे minus 6 में से 2 गटाएगे minus 4 आएगा माण के अंदर है तो minus पतम हो जाएगा 4 बटे 2 हो जाएगा 4 बटे 2 माण आप minus 3 गटे 2 plus 3 यह हो जाएगा 1 by 2 minus 6 plus 3 minus 6 में से 3 गटाएगे 3 हो जाएगा minus 3 हो जाएगा 3 बटे 2 अज देखेंगे 1 by 2 माण आप minus 3 माण आप plus 4 तो यह बटाएगे 1 by 2 माण आप minus 6 plus 4 है जब बटाएगे minus 2 आएगा minus 2 उपाट के बाह होगा 2 हो जाएगा 2 से 2 कर जाएगा 1 अब यहाँ देख रहे हैं धूपसरा हो गया यानि एक अस्तम अब निकावना है हम निकावने के a 3 1 a 3 1 यानि i के जाएगा पर 3 j के जाएगा पर 1 यह जाएगा 1 by 2 माण आप minus 3 3 बुड़े 3 प्लस 1 यह हो गया 1 by 2 माण आप minus 9 प्लस 1 देख रहे हैं माण आप प्लस 1 तो कितना हो जाएगा गटाएगे तो minus 8 होगा माण के बाहर आएगा तो प्लस 8 हो जाएगा तो आथ बटे 2 अचा अब एक बटे 2 माण आप minus 3 प्लस 2 यह हो गया 1 by 2 माण आप minus 9 प्लस 2 अब यह देख रहे हैं यह 3 2 की वहलू कितना आप एक बटे 2 minus 9 प्लस 2 गटाएगे कितना आएगा 7 आएगा minus 7 होगा माण के बाहर आएगा तो प्लस हो जाएगा कितना आएगा 7 बटे 2 अब A 3 3 यह तीसरी पक्ती तीसरा आस्तम एक बटे 2 माण आप 3 इंटू 3 प्लस 3 यह हो गया एक बटे 2 minus 9 9 में सित्ती मेटाएगे 6 होगा और माण के अंदर है माण के बाहर आएगा अच्छे होगा minus 3 2 3 प्लस 4 एक मटे 2 माण आप minus 9 प्लस 4 एक मटे 2 5 होगा माण प्लस 5 होगा माण प्लस 5 होगा आपकी मैट्रिक्स होगी 3 और 4 की मैट्रिक्स आप इकाले में तो लिखेंगे A equal to A1 1 A1 2 A1 2 A1 3 यानी 4 अस्तम होने चाहिए A1 A2 1 A2 2 A2 3 A2 4 A3 1 A3 2 A3 3 A3 A3 यह आपके मैट्रिक्स होगा हम यह देखेंगे कि कितने पक्ति हमें चाहिए 3 पक्ति चाहिए और 4 अस्तम चाहिए तो एक पक्ति यह एक पक्ति यह तिन पक्ति हो में 1 2 3 और 4 अस्तम होगा अब जितने आपके मान आये चैनल करी मानों को हम रखेंगे अब एक आपके आपके यह दो आपके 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 a4 की वैनु आएएची 1by2 a2 1 की वैनु आएची 5 बचे 2 किरायां फा 2 a2 2 का a2 3 की वैनु आएची 3by2 a2 4 की वैनु आएची 1 a3 1 की वैनु आएची 4 अगले वीडियो के लिए पार्ट तीसरा कि उस समय के बाद आएगा झाले कि आएगा